कि अधर टीक वाली मंजीद ना पड रिया है अच्छिए करें अदू मुझे लग रहे हैं मैं पूरी पड़ी ना इतने तुम आ गए अब तुम क्या कर रहा हो ये अच्छी माशाल्लाइब बैट करो ना अच्छे से पहले की राइटिंग हमें आपको पहले की राइटिंग हमें और के राइटिंग हमेंज minha इसक्रीफ चांग करें अच्छा से lijसाण में । अगली मोरनी हो चुकी थी और वो वीडियो था पिछला वाला इशा के बाद का तो आप इंजोई कीजिए कमली वाले मुहम्मद तु सदके में जाँ कम्ली वाले मुहम्मद तो सदके में जाँ जिन्य आके घरीबादी बाँ पढ़ लाई कम्ली वाले मुहम्मद तो सदके में जाँ जिन्य आके घरीबादी बाँ पढ़ लाई कम्ली वाले मुहम्मद तो सदके में जा जिन्ने आके गरीबा दीबा फड़ लई बेरी बख्षिश वसीला मुहम्मद दाना जिन्ने आके गरीबा दीबा फड़ लई कम्ली वाले मुहम्मद तो सदके में जा जिन्ने आके गरीबा दीबा फड़ लई ओदे बाजो कोई दुनिया ते प्यारा नाई ओदे बाजो कोई दुनिया ते प्यारा नाई ओदे वर्गा कोई जगते साहा नाई जेना हों दे मुहम्मद बच्चे जा चुके हैं दोनों स्कूल, उसके बाद मैं चल रही हूँ उपर की तरफ, मैं बहुत दिन से नहीं गई थी उपर, तो चल के देखते हैं कितना गंदा हुआ है, तो उसको साफ करना है, आपको दिखाती हूँ मैं अभी, यह देखें उपर की हालत, कितनी जादा गंदा हो चुका है, मैं बहुत दिन के बाद आई थी, बहुत दिन का बाद आने का रीजन सिर्फ एक ही है, हमारे यहां पर बंदर बहुत जादा आते हैं, तो मुझे लगता है उनसे डर, और हस्बेंट भी घर नहीं रहते, बच्चे भी स्कूल जाते हैं, तो मुझे टाइम नहीं मिलता, और नहीं मैं उपर अकेली आ सकती हूँ, उस दिन मेरी अम्मी थी, तो मैं उनको लेकर आई, और मैं यहां पर सफाई की, बहुत ही जादा गंदा हो चुका था यह, तो अच्छे से मैंने इसको साफ किया, लेकिन फिर म इसको ऐसी छोड़ दिया था, फिर अगले दिन मॉर्निंग में मैं आई, और मैंने यहां पर वोश करना शुरू कर दिया है, मैं आपको क्लेनिंग होने के बाद भी दिखाऊंगी, और साथ के साथ आपको इंज्वाए कराती रहूंगी, मैं क्या क्या कर रही हूँ, तो आप सुनते रहे हैं। बड़ी सिफता नल भर आये सारा कुर्राँ जिन्ने आके घरीह बादी बाद पढ़ लाए। कम लिवाए मुहम्मद तू सदके मैंजां जिन्ने आके घरीह बादी बाद पढ़ लाए। कम्ली वाले मुहम्मद तु सद्के में जाँ जिन्या के घरीबां दिबां पढ़ लाई कम्ली वाले मुहम्मद तु सद्के में जाँ कम्ली वाले मुहम्मद तु सद्के में जाँ कम्ली वाले मुहम्मद तु सद्के में जाँ जिन्या के घरीबां दिबां पढ़ लाई कम्ली वाले मुहम्मद तु सद्के में जाँ जिन्या के घरीबां दिबां पढ़ लाई तो इस सारी चीज़ों को हम सैट कर देंगे अपनी जगा पर यह देखिए कुछ इस तरीके से मैंने सोफे को सैट कर दिया है अब मेरा बैड रहता है यह तो हो गया है तो चलिए बैड पर भी हम बैड शिट बिचा लेते हैं अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा जो भी चैनल पर न्यूँ है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताके आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिले मैं लाती रहती हूं रूटीन वीडियो और बहुत अच्छी अच्छी यूनिक रैसी पीवी तो आप मेरे साथ जुड़े रही हैं आप इंजॉइख कीजिए कमली जांगा जुने आके घरी बांदीबाँ पड़ लाई कमली वाले अले माले कमली वाले मुहम्मद तुस्ते में जांग जिन्यां के घरी बांदीबाँ यहां की तो कमरे में बाहर से कुछ इस तरीका का लूख आता है हमारे पार्क का और बाहर का वी दिखा लेते हूं थोड़ा सा पायनल लुक देख लीज़े कमरे को करते हैं बंद क्योंकि अच्छे से साफ हो चुका है अब थोड़ा सा बाहर का और दिखा देती हूं कुछ इस तरीके का है हमारा उपर का पोशन बना हूँ यह आगे कर खुला हुआ है और इस तरीके का है यह देखिए एक कमड़ा है उपर और अभी जीने की रहती है दुलाई करने के लिए अभी इतना बाकी है सारा जीना को मैं इसकी भी सफाय कर लूँगी उसके बाद ही मैं आपको फाइनल लुक दिखाऊंगी इसका है अब मैं आपको दिखा रही हूं इसका फाइनल लुक शाम का टाइम हो गया था बिल्कुल और जीन भी मैंने क्लेन कर दिया था उसके बाद यह देखिए पूरा साफ हो चुका था और सूख भी गया है करते-करते मुझे शाम लग गई इस काम को अब नीचे की तरफ कम्ली वाले मुहम्मद तो सदके में जाँ जिन्या के घरीबां दिबां पढ़ लए कम्ली वाले मुहम्मद तो सदके में जाँ जिन्या के घरीबां दिबां पढ़ लए कम्ली वाले मुहम्मद तो सदके में जाँ जिन्या के घरीबां दिबां पढ़ लए ओदे बाजो कोई दुनिया ते प्यारा नाई ओदे वर्गा कोई जगते साहा नाई जिन्या के घरीबां दिबां पढ़ लए कम्ली वाले मुहम्मद तो सदके में जाँ जिन्या के घरीबां दिबां पढ़ लए खाने में मैंने आज कुछ नहीं बनाया था मैंने बाहिर से मंगाया था यह बटर चिकन और इधर मैं अपना सारा मेरा काम हो चुका था पिछिन का भी और मैं दूर गरम करने के बाद अब अपनी वीडियो का एंड करती हूँ फिर मिलूंगी अगली वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफीज